Hello students, welcome back to Hindi Mirror channel. सभी स्टूडेंट्स का हिंदी मिरर पर फिर से स्वागत है। अभी जो कंटेंट लेकर आए हैं बीए थर्ड ईयर स्टूडेंट्स के लिए लेकर आए हैं और जो कंटेंट है PREVIOUS QUESTION PAPER है। तो ये PREVIOUS QUESTION PAPER आपको दिखाई दे रहा है कि 22 में जो लास्ट ईयर पेपर आया था बीए थर्ड ईयर का पेपर सेकंड। अब आपको एक बात क्लियर कर देते हैं कि जो बीए थर्ड ईयर है वहाँ पर चॉइस वाला एक पेपर होता है जिसमें आपके दो पेपर आते हैं, एक जनपदीय साहित्य और दूसरा आता है उत्तरांचल का। दोनों पेपर सेम से ही हैं लेकिन सिलेबस दोनों का चेंज है। दोनों में वैसे पूछा गया है उत्तरांचल के लिए ही, लेकिन यहाँ पर सिलेबस चेंज है और जो जनपदीय साहित्य है वहाँ दूसरा सिलेबस है। हैं सब गढ़वाली के जितने भी साहित्यकार हैं उनके बारे में पूछा गया है। तो लेकिन हम जो लेकर आए हैं PREVIOUS QUESTION PAPER उत्तरांचल का हिंदी साहित्य PREVIOUS QUESTION PAPER है, सभी को मालूम है कि हंड्रेड नंबर का ये आपका ये पेपर आता है जिसमें आपके तीन खंडों में विभक्त होता है। खंड आ से आपको तीन प्रश्न करने होते हैं, खंड ब से सभी प्रश्नों का उत्तर देना होता है। अब यहाँ पर जो खंड आ है ये मैंने आपको कल भी क्लियर किया था कि तीन प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं, यहाँ पाँच होते हैं, पंद्रह नंबर का आपका एक होता है। इस प्रकार से आपके ये फोर्टी फाइव नंबर के क्वेश्चंस आपके बनते हैं। पैटर्न तो मैंने कल ही समझा दिया था सभी स्टूडेंट्स को कि इस प्रकार का आपका पैटर्न बनता है। अगर आपने क्या करते हैं स्टूडेंट्स, सारे वीडियोस नहीं देखते हैं, पूरी वीडियोस नहीं देखते हैं, जिससे क्या होता है कि आप तक अधूरी जानकारी पहुंचती है। और एनवायरनमेंट की मैंने सभी वीडियो अपलोड की हुई है तीनों ईयर की, चाहे आपका वो नाइनटीन का हो, चाहे ट्वेंटी का हो, ट्वेंटी वन का हो, ट्वेंटी टू का भी हो, तो मैंने सारे आपके विद सोल्यूशन अपलोड किए हुए हैं। क्योंकि जो एनवायरनमेंट का पेपर है बीए में पहले से ही होता है, जब सेमेस्टर था तब से ये एनवायरनमेंट का पेपर होता है। मैंने सभी की सॉल्विंग डाली हुई है, प्लेलिस्ट बनाई हुई। ऐसा करते हैं एक एनवायरनमेंट की अलग से प्लेलिस्ट आज मैं तैयार कर देती हूँ, जितनी भी वीडियो हैं सारी एक ही प्लेलिस्ट में डाल देती हूँ, जिससे आप लोगों को ढूँढने में भी आसानी होगी। तो बने रहिए हिंदी मिरर के साथ। सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, बेल आइकन हिट नहीं किया तो कर दीजिए, और क्या करना है लाइक कर दीजिए और शेयर तो ज़रूर कर दीजिए सभी स्टूडेंट्स के लिए जिनका उत्तरांचल का हिंदी साहित्य है। अब आते हैं थोड़ा जनपदीय साहित्य की तरफ। जनपदीय साहित्य में मैं सारा नहीं कराऊंगी। जनपदीय साहित्य का मेरे पास जो पेपर पड़ा है वो एमसीक्यू वाला तो पेपर पड़ा है, जब एमसीक्यू बेस जब कोरोना था ट्वेंटी में हुआ था तो तब हमारे यहाँ हुआ था।
तो वो वाला पेपर मैं आपका अपलोड कर दूँगी। बाकी थ्योरी वाला मेरे पास नहीं है तो आपको थ्योरी के क्वेश्चंस का क्वेश्चन बैंक में दे दूँगी। PREVIOUS QUESTION PAPER शायद ही अप, मैं अपलोड कर पाऊँ, लेकिन उत्तरांचल का हिन्दी साहित्य का ट्वेंटी टू भी अपलोड कर देंगे और ट्वेंटी वन भी अगर मिलता है तो वो भी आपके लिए अपलोड कर दिया जाएगा। चलिए आगे क्वेश्चंस देख लेते हैं किस प्रकार के आपके निकल कर आ रहे हैं। अब देखिए ये खंड आ पे हम आ चुके हैं, किन्हीं तीन प्रश्नों के उत्तर देने थे, पंद्रह नंबर का एक है और तीन आपको करने हैं और पंद्रह नंबर का एक है। तो जैसे मैंने कल बताया था आपको कि पांच क्वेश्चंस आपके आते हैं। पहला क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था, उपन्यास के क्षेत्र में इलाचंद्र जोशी के योगदान की विवेचना कीजिए। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चंस कैसे पूछा गया है कि उनका क्या योगदान है। तो मैंने इलाचंद्र जोशी जी की जीवनी डाली हुई है, तो वहाँ से आप जितना भी वहाँ मटेरियल दे रखा है उनकी जीवनी उठाकर सारा आप क्या ये उपन्यास लिखे हैं, ये कहानी लिखी है, कौन सी विधा के अंतर्गत आते हैं। जैसे इलाचंद्र जोशी जी हैं वो मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार हैं, तो आप उनका क्या योगदान रहा, क्योंकि मनोविश्लेषणवादी में इलाचंद्र जोशी, जैनेन्द्र और अज्ञेय का नाम आता है और आपके सिलेबस में इलाचंद्र जोशी जी हैं। तो इनको ऐसे भी आप क्या क्या कहते हैं कि अगर आपने थोड़ा बहुत भी पढ़ रखा है और आपको आंसर घुमाना आना चाहिए तो आप आराम से अच्छे नंबर खींच सकते हैं। ज़रूरी नहीं होता कभी कि जो आपने पढ़ा है डिटो आपसे पूछा जाए। अब इनके बारे में आपसे पूछ लिया गया, उपन्यास के क्षेत्र में पूछा गया है, तो उपन्यास कौन कौन से इन्होंने लिखे हैं उसके बारे में बताइए, इनकी जीवनी बता दीजिए और भी जो इन्होंने लिखा है वो आप बता देंगे। तो अब योगदान, उसको योगदान की लैंग्वेज बनाकर आप उसका आंसर अप्लाई करोगे तो डेफिनेटली अच्छे नंबर मिलते हैं। अब आते हैं गोविंद चातक पर। गोविंद चातक की जो बांसुरी बजती रहे, इसमें जो नायक है उसका चरिचित्रण पूछा गया था, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा गया है ये। आगे है श्री श्याम सिंह शशि की काव्यगत विशेषताओं की आलो समालोचना कीजिए। वही चीज़ आ गई ना, डॉक्टर श्याम सिंह की आप जो है जीवनी पढ़ लीजिए और जो उनकी विशेषता है, किस तरह की वो शैली में लिखते हैं, किस तरह के वो लेखक हैं, तो वो सब आप एक्सप्लेन करोगे तो ज़रूर आपकी विशेषताएं निकल कर आ जाएंगी। नेक्स्ट है पत्थर और पानी सांस्कृतिक विरासत को संजोए हुए है, समीक्षा कीजिए। अब पत्थर और पानी कौन सी जगह का वहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है, पत्थर और पानी में कौन सी जगह, क्योंकि ये एक यात्रा वृत्तांत है। अब यात्रा वृत्तांत में जो लेखक हैं उन्होंने कहाँ के बारे में बताया है, मैंने इसको डाला हुआ भी है। पत्थर और पानी को शायद मैंने तीन पार्ट में डाला हुआ है, इसको आप देख सकते हो।
तो वहाँ जो जगह है क्या क्या उन्होंने नदी के बारे में बताया, झरनों के बारे में बताया, किस तरह की वहाँ प्रकृति है उसके बारे में बताया है। तो बस वहाँ पर यही वाला चीज़ आपको एक्सप्लेन करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कहानी कला के आधार पर एक नाम एक विश्वास कहानी की समीक्षा कीजिए। जब तक आप कहानी नहीं पढ़ेंगे तो आप समीक्षा कैसे कर सकते हैं, किस प्रकार की ये कहानी लिखी गई है। तो इस प्रकार से यहाँ पर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर आपको नॉलेज है कि इस वाले चैप्टर में क्या है, तभी आप किस तरह का भी क्वेश्चन आपके सामने आता है आप आराम से अप्लाई कर सकते हैं। चलिए आगे चलते हैं शॉर्ट क्वेश्चन पर। देखिए अब यहाँ पर क्वेश्चंस पूछे गए थे आपसे आठ। बच्चों ने क्या किया, पाँच क्वेश्चन किए, उन्होंने सोचा कि जो है आठ नंबर का एक है, लेकिन ऐसा नहीं था। यहाँ पर ये प्रत्येक प्रश्न पाँच अंकों का है और सीधा सीधा बताया कि निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए, प्रत्येक प्रश्न पाँच अंक का है। तो बच्चों ने क्या सोचा कि आठ अंक का एक है और पाँच हमें करने हैं, ये चीज़ उन्होंने पढ़ी ही नहीं। लास्ट ईयर जब बच्चों ने एग्ज़ाम दिए थे तो ये चीज़ हमने जब एग्ज़ाम में ड्यूटी कर रहे थे, बच्चों ने बाद में देखा, जब पेपर दे दिया उन्होंने पता चला कि उन्होंने पाँच ही प्रश्न करने किए हैं और करने थे उनको आठ के आठ और पाँच नंबर का एक था। तो इस चीज़ का भी आप ध्यान रखिएगा, पाँच नंबर का एक है और आपको आठ प्रश्न करने होते हैं। हमेशा पहले नोट जरूर पढ़िए क्या दिया गया है, तभी आंसर क्वेश्चंस अप्लाई कीजिए। तो पूरे आठ के आठ यहाँ पर प्रश्न करने थे, आठ प्रश्न यहाँ पर दिए गए थे। पहले हम छः दिखा देते हैं कौन कौन से थे। पहला था रोटी की महक कहानी का उद्देश्य लिखिए, एक नाम एक विश्वास कहानी का सारांश लिखिए, एक नए किस्से का जन्म कहानी की भाषा शैली पर प्रकाश डालिए। नेक्स्ट है आपका लंगड़ी किरण नामक कविता का सामान्य परिचय देते हुए इसके केंद्रीय भाव को स्पष्ट कीजिए। नेक्स्ट है मंगलेश डबराल कृत छुपन छुपाई कविता का मूल भाव स्पष्ट कीजिए। मूल भाव का मतलब है कि जो छुपन छुपाई है ये एक खेल होता था, बहुत खेलते थे बचपन में। तो इसमें लेखक क्या कहना चाहता है, मंगलेश डबराल जी इसमें क्या कहना चाहते हैं, उनका किस भाव से उन्होंने यह कविता लिखी है, तो उस कविता का आपको भाव बताना है, यानी कि भावार्थ बताना है क्या है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। गोविंद चातक ने बांसुरी बजती रही नाटक में किन सामाजिक समस्याओं को उठाया है? अब किन सामाजिक समस्या को उठाया है? अब देखिए वहाँ पर वो जो बीजानंद होता है, श्रेणी होती है, तो कहीं ना कहीं वो उसका सौदा करता है, है ना। पुरानी एक पुरानी परंपरा जो दिखाई है, पुरानी विचार दिखाए गए हैं। तो इस तरह के आप सामाजिक समस्याएँ वहाँ पर उठाई गई हैं, तो उसको आप दिखा सकते हो। चलिए आगे चलते हैं। अग्निसागर की तीसरी दिशा उपलब्धि मानव जीवन में बढ़ती भौतिकता की लालसा एवं दुरुपयोग का प्रतीक है, स्पष्ट कीजिए। तो इसमें दस दिशाएँ हैं, मालूम है आपको। इन्होंने सिर्फ आपसे क्या पूछा है, तीसरी दिशा में क्या बताया है उन्होंने। उन्होंने कहा है कि अग्निसार की तीसरी दिशा उपलब्धि, दसों दिशाओं के आपको नाम याद होने चाहिए, क्योंकि ये एमसीक्यूज में भी पूछे जा सकते हैं आपसे दसों दिशाओं के नाम कि तीसरी दिशा कौन सी है, अंतिम दिशा कौन सी है, आठवीं दिशा कौन सी है। तो दस के दस दिशाओं के आपको नाम याद होने चाहिए और हर एक दिशा में क्या बताया है लेखक ने। ठीक है, तो क्या बताया है, मानव जीवन में बढ़ती भौतिकता की लालसा एवं उसका दुरुपयोग हो रहा है, उसका प्रतीक है उपलब्धि। ये सीधा सीधा पता चल रहा है कि हम जब हम अपनी उपलब्धि के पीछे भागते हैं तो क्या करते हैं, हमारे अंदर लालसा जाग जाती है और वह लालसा जब हम सोचते तो हैं कि हम ये अच्छे के लिए कर रहे हैं, कई बार क्या होता है उस चीज़ का हम दुरुपयोग करते हैं। भौतिकता, अब जैसे लाइक आप फ़ोन को ही ले लीजिए, तो फ़ोन किस लिए यूज, हमारी लालसा थी कि इस तरह की कुछ चीज़ हो, अब उसका क्या हो रहा है, दुरुपयोग हो रहा है। तो इस तरह से आप चीज़ें, लेकिन आप उसमें फ़ोन नहीं डालेंगे, जो उन्होंने वो चीज़ बताई है वहाँ पर, जो उन्होंने एक्सप्लेन किया है, वही आप यहाँ पर एक्सप्लेन करोगे। चलिए खंड गया में प्रश्न आप खुद करना, पंद्रह प्रश्न आते हैं एमसीक्यूज, कुछ मैं आपको बता देती हूँ और जो नहीं आपको पता होगा वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, उसका आंसर मैं ज़रूर दूंगी। जहाज का पंछी आपको पता ही है किसके द्वारा लिखा गया है, लिखा गया है लेकिन किसको समर्पित है, यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है किसको समर्पित है, लेकिन जहाज का पंछी यहाँ तो लेखक का नाम है ही नहीं, लेकिन उन्होंने किसको समर्पित किया है, यहाँ पर ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। जहाज का पंछी उपन्यास के लेखक यहाँ इला चंद्र जोशी आपके आ गए। बांसुरी बजती रहे क्या है, उपन्यास, नाटक, कहानी, चलिए बताइए जल्दी से, क्योंकि आपके सिलेबस में पांच चीज़ें हैं, एक उपन्यास है, एक नाटक है, एक कहानी, कहानी तो वो फोर्थ यूनिट में भी है आपकी, और आपका एक यात्रा वृत्तांत है, ये चीज़ आपको पढ़नी है कि क्या है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, बीजानंद को बजाने का शौक था, बताइए क्या। अब भाई सीधा सीधा बांसुरी है, बांसुरी बजती रहे। अग्निसागर काव्य का मुख्य पात्र क्या है? शास्त्रों के अनुसार मनुओं की संख्या कितनी है? एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने की क्रिया को क्या कहा जाता है? अब देखिए यहाँ पर यात्रा भी है, स्थानांतरण भी है, घुमक्कड़ी भी है, पर्यटन भी है, लेकिन एक स्थान से आपके सिलेबस में क्या है, यात्रा वृत्तांत है, तो क्या होगा, यात्रा। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट है, पत्थर और पानी के लेखक कौन है? पहाड़ी क्षेत्र में बहने वाली नदियों को क्या कहा जाता है? ये जो आपका पत्थर और पानी यात्रा वृत्तांत है वहाँ उन्होंने बताया है।
नेक्स्ट है, रोटी की महक कहानी का मुख्य पात्र कौन है? एक नाम एक विश्वास के लेखक कौन है? इनमें से कोई नहीं तो इस तरह के तो एलिमिनेट हो जाते हैं। इन तीनों में आपको बताना है कौन है। नेक्स्ट है, अरविंद इनमें से किस कहानी का पात्र है? फिर इसके बाद है, लंगड़ी किरण के रचयिता कौन है? पहाड़ पर लालटेन। अब ये देखिए, मंगलेश डबराल की है, लेकिन आपके सिलेबस में नहीं है। तो अगर आपने मंगलेश डबराल जी को नहीं पढ़ा तो इसका मतलब आप नहीं बता पाएँगे। तो जितने भी आपके उसमें लेखक हैं, सबकी जितनी भी रचनाएँ हैं, उनके बारे में भी आप पढ़ लीजिएगा, क्योंकि मंगलेश डबराल की इन्होंने छुपम छुपाई नहीं पूछी आपसे यहाँ से। यहाँ उन्होंने पूछ ली उनकी पहाड़ पर लालटेन और पूछा क्या है ये, ठीक है, इसको बताना है आपको। नेक्स्ट है, पत्थर और पानी कृति की भूमिका किसने लिखी है? अब पत्थर और पानी जो है यात्रा वृत्तांत है उसके लेखक को ये, लेकिन जब हम कोई चाल लिखते हैं, कोई भी हम कहानी या बुक लिखते हैं तो उसमें क्या होता है, भूमिका हम सबसे पहले लिखते हैं। तो भूमिका उनके द्वारा नहीं लिखी गई, किसी और लेखक के द्वारा लिखी गई है। तो आपको बताना है किसके द्वारा यहाँ पर लिखी गई है। तो ये पंद्रह क्वेश्चन आपके थे और बाकी क्वेश्चन आपके ट्वेंटी टू से PREVIOUS QUESTION PAPER था। बने रहिए हिंदी मिरर के साथ, ऐसे ही PREVIOUS QUESTION PAPER जल्दी जल्दी अपलोड कर देती हूँ, जिससे आप लोगों को थोड़ा बहुत हिंट मिले कि किस तरह के आपके पेपर क्वेश्चंस बनेंगे। ज़रूरी नहीं ट्वेंटी टू में जो आए वही आपसे जो के तो क्वेश्चन पूछे जाएँ, हो सकता है कुछ अलग क्वेश्चन आए इस बार, लेकिन आपको पैटर्न पता चल जाएगा कि किस प्रकार के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो लाइक और शेयर करते रहिए और हिंदी मिरर के साथ जुड़े रहिए और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट करते रहिए।